नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 23 अगस्त, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar STET 2023 के लिए आज आवेदन करने का अंतिम दिन। Bihar में 11 सूत्री मांगों को लेकर धरना पर बैठे मुखिया। राज्य में साइबर अपराध संबंधित शिकायतों का हो रहा है त्वरित निष्पादन। Chandrayaan3 आज चंद्रमा पर उतरने के लिए है तैयार। 3rd T20I में इंडिया की टीम में होंगे बड़े बदलाव। अब चले बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। भारतीय नौसेना ने तीन सौ बासठ Tradesman Mate रिक्तियों के लिए भर्ती की घोषणा की। भारतीय नौसेना ने भर्ती के लिए तीन सौ बासठ Tradesman Mate रिक्तियों की घोषणा करते हुए आधिकारिक अधिसूचना जारी की है। इच्छुक उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट www.indiannavy.nic.in के माध्यम से अपने आवेदन ऑनलाइन जमा कर सकते हैं। आवेदन प्रक्रिया 26 अगस्त 2023 को सुबह 10 बजे से शुरू होगी और जमा करने की अंतिम तिथि 25 सितंबर 2023 शाम 5 बजे तक निर्धारित की गई है। भारतीय नौसेना Tradesman Mate भर्ती के लिए उम्मीदवारों ने किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से 10वीं कक्षा उत्तीर्ण की हो। इसके साथ ही उम्मीदवार ने संबंधित ट्रेड में आईटीआई सर्टिफिकेट भी प्राप्त किया हो। इसके अतिरिक्त अभ्यर्थी की न्यूनतम आयु 18 वर्ष से कम एवं अधिकतम आयु 25 वर्ष से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को नियमानुसार छूट प्रदान किए जाएंगे। मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग प्रवेशकोत्तर छात्रवृत्ति योजना 2023 के लिए आवेदन की तिथि बढ़ी। शैक्षणिक वर्ष 2023-24 में Bihar के सरकारी तथा गैर सरकारी संस्थानों में पढ़ रहे छात्र छात्राओं के लिए अच्छी खबर है। मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग प्रवेशकोत्तर छात्रवृत्ति योजना 2023 के तहत ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि में विस्तार कर दिया गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि को बढ़ाकर अब 30 सितंबर 2023 तक कर दिया गया है। ऐसे में छात्र छात्रा H T T P colon slash slash P M S online dot B I H dot N I C dot in पर विजिट कर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के तहत भारतीय प्रबंधन संस्थान में पढ़ने वाले छात्र छात्रा को पचहत्तर हजार रुपए, अन्य प्रबंधन संस्थान यथा चंद्रगुप्त प्रबंधन संस्थान, ललित नारायण मिश्रा आर्थिक विकास एवं सामाजिक परिवर्तन संस्थान आदि के छात्र छात्राओं के लिए 4 लाख रुपए, आईआईटी patna के लिए 2 लाख रुपए, एनआईटी patna के लिए 1,25,000 रुपए, निफ्ट patna और एम्स patna के लिए 1 लाख रुपए और स्टेट एक्ट से गठित नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के छात्र छात्राओं के लिए 1,25,000 रुपए दिए जाते हैं। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे Padri Ki Haveli के बारे में। Padri Ki Haveli, जिसे सेंट मैरी चर्च के नाम से जाना जाता है, patna का सबसे पुराना चर्च है।
जबकि चर्च को पहली बार 1713 में बनाया गया था। आज हम जो संरचना देखते हैं उसे 1772 में वेनिस के वास्तुकार तिरेटो द्वारा डिजाइन किया गया था। यह चर्च सत्रह में नवाब मीर कासिम और अठारह में आज़ादी की पहली लड़ाई के दौरान सहित कई हमलों को झेल चुका है। यद्यपि गोथिक इमारत में कई आधुनिक स्पर्श है, यह काफी हद तक अच्छी तरह से संरक्षित है और इतिहास और विरासत स्मारकों में रुचि रखने वालों को अवश्य जाना चाहिए। पहले मंगल टैंक के रूप में जाना जाता था। झील अठारह सौ छप्पन से पचहत्तर में बनाई गई थी। झील की खुदाई के दौरान ईंट की एक पुरानी दीवार मिली, जिसे प्राचीन शहर पाटलिपुत्र के खंडर माना जाता है। नए साल के दिन यहाँ एक मेला आयोजित किया जाता है, जिसमें लगभग दस हजार सुख साधक आते हैं। प्रशासन की योजना झील को साफ कर नौका विहार की सुविधाओं के साथ पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने की है। Chandrayaan3 आज चंद्रमा पर उतरने के लिए है तैयार। आज यानी कि 23 अगस्त को Chandrayaan3 चंद्रमा पर उतरने के लिए बिल्कुल तैयार है। बता दें कि इस बारे में इसरो के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Chandrayaan3 की सुचारू संचालन जारी है। मालूम हो कि आज शाम छह चार बजे Chandrayaan3 मून पर लैंड करेगा। इसरो के द्वारा ट्वीट कर कहा गया है कि Chandrayaan3 मिशन मिशन तय समय पर है। सिस्टम की नियमित जांच चल रही है, सुचारू नौकायन जारी है। मिशन ऑपरेशंस कॉम्प्लेक्स ऊर्जा और उत्साह से भरा हुआ है। एमओएक्स या आईएसटीआरएसी पर लैंडिंग ऑपरेशन का सीधा प्रसारण 5:20 बजे शुरू होगा। 23 अगस्त 2023 को आईएसटी यहां 19 अगस्त 2023 को लगभग 70 किलोमीटर की ऊंचाई से लैंडर पोजीशन डिटेक्शन कैमरा द्वारा ली गई चंद्रमा की छवियां हैं। एलपीडीसी छवियां ऑनबोर्ड चंद्रमा संदर्भ मानचित्र के साथ मिलान करके लैंडर मॉड्यूल को उसकी स्थिति निर्धारित करने में सहायता करती है। बिहार विश्वविद्यालय के वीसी का वेतन रोकने का फैसला विभाग ने वापस लेने से किया इनकार। इन दिनों बी आर अंबेडकर बिहार विश्वविद्यालय muzaffarpur के कुलपति और प्रति कुलपति के वेतन रोकने को लेकर शिक्षा विभाग और राजभवन के बीच तकरार बढ़ती जा रही है। बता दें कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के द्वारा बिहार विश्वविद्यालय के वीसी का वेतन रोकने का फैसला लिए जाने के 24 घंटे के भीतर ही राजभवन की ओर से इस निर्देश को रद्द कर दिया गया था और कहा गया था कि उनके वेतन को बहाल कर दिया जाए, लेकिन अब शिक्षा विभाग के द्वारा अपने इस फैसले को वापस लेने से इनकार कर दिया गया है। बता दें कि शिक्षा विभाग के सचिव बैद्यनाथ यादव की ओर से इस संबंध में राजभवन को एक पत्र लिखा गया है, जिसमें कहा गया है कि राज्य सरकार हर साल विश्वविद्यालय को 4000 करोड़ रुपए देती है। ऐसे में राज्य सरकार का यह हक है कि वह विश्वविद्यालय से पूछे कि वे इस राशि का कहां और कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं। विश्वविद्यालय अधिनियम की धारा 4 और 5 में स्पष्ट प्रावधान है कि जिम्मेदार अधिकारियों को हॉस्टल और कॉलेजों इत्यादि का नियमित इंस्पेक्शन करना है और समय पर परीक्षा करानी है। ऐसे में जब विश्वविद्यालय निर्धारित बिंदुओं पर असफल होगा तो राज्य सरकार लाजमी हस्तक्षेप करेगी।
Bihar STET 2023 के लिए आज आवेदन करने का अंतिम दिन। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो बिहार माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2023 के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इसके लिए आज रजिस्ट्रेशन हेतु ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तारीख है। ऐसे में जिन उम्मीदवारों ने अब तक आवेदन नहीं किया है वह website B S E B S T E T dot com पर अपना पंजीकरण कर अपना एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो उम्मीदवार पेपर एक के लिए आवेदन करना चाहते हैं उन्हें मान्यता प्राप्त उच्च शिक्षा संस्थान से न्यूनतम 50% अंकों के साथ स्नातक या न्यूनतम 45% अंकों के साथ पीजी और बीएड किया होना अनिवार्य है। वहीं वो उम्मीदवार जो पेपर दो के लिए आवेदन करना चाहते हैं वह संबंधित विषय में न्यूनतम 50% अंकों के साथ पीजी और बीएड किया होना चाहिए। Bihar में ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर धरना पर बैठे मुखिया। Bihar की राजधानी patna सहित अन्य जिलों में मुखिया अपने ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को खुली चुनौती दे रहे हैं। बता दें कि मुखिया का कहना है कि अगर उनकी मांगों को पूरा नहीं किया जाता है तो उन्हें वर्ष 2024 में मुखिया की ताकत का पता चल जाएगा। मालूम हो कि Bihar के nawada में मुखिया के द्वारा सीएम नीतीश के खिलाफ अपनी मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन करते हुए जमकर नारेबाजी की गई। वहीं nawada सदर प्रखंड के मुखिया संघ के अध्यक्ष जितेंद्र सिंह के द्वारा कहा गया कि सरकार के द्वारा हम लोगों का हक मारा जा रहा है। हम लोगों के द्वारा जो पंचायत स्तर पर काम कराया जाता था उससे भी हम लोगों का दरकिनार कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि अभी हमारे द्वारा सिर्फ धरना की शुरुआत हुई है। अगर सरकार हमारी मांगों को पूरा नहीं करता है तो हमारे द्वारा विशाल धरना का आयोजन किया जाएगा। पूरे Bihar में चक्का जाम किया जाएगा। Bihari Pehchaan में आज हम बात करेंगे Tabish Khair के बारे में। Tabish Khair एक भारतीय अंग्रेजी लेखक और अंग्रेजी विभाग आरहुस विश्वविद्यालय डेनमार्क में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। उनकी पुस्तकों में बाबू फिक्सन्स द बस स्टॉप, जिसे एनकोर अवार्ड के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था, और the thing about thugs शामिल है, जिसे डीएससी पुरस्कार सहित कई पुरस्कारों के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है, जिनमें दक्षिण एशियाई साहित्य और मैन एशियन साहित्य पुरस्कार है। उनकी कविता बर्ड्स ऑफ नॉर्थ यूरोप ने उन्नीस सौ पंचानवे में आयोजित छठी पोएट्री सोसाइटी अखिल भारतीय कविता प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार जीता। 2022 में उन्होंने एक नया विज्ञान फाई उपन्यास प्रकाशित किया। खैर को उन्नीस सौ पंचानवे में आयोजित छठी पोएट्री सोसाइटी प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार, हांगकांग के बैप्टिस्ट विश्वविद्यालय से रचनात्मक लेखन के लिए मानद फेलोशिप, नई दिल्ली के विश्वविद्यालयों में फेलोशिप और चर्चिल कॉलेज में उप फेलोशिप सहित सम्मान और पुरस्कार प्राप्त हुए हैं। राज्य के शहरी इलाकों में जल्द शुरू होगी जलापूर्ति की नई योजनाएं। नए इलाकों में शुद्ध नल से जल पहुंचाया जा सके और पुराने योजनाओं को नई योजनाओं से जोड़ा जा सके, इसके लिए पीएचईडी को दिशा निर्देश जारी कर राज्य के शहरी इलाकों में जलापूर्ति की नई योजना शुरू करने को कहा गया है।
अब पीएचईडी नगर विकास विभाग के सहयोग से शहरी इलाकों में पानी की रिपोर्ट तैयार करेगा। बता दें कि अधिकारियों के मुताबिक शहरी क्षेत्रों में जलापूर्ति योजनाओं की हालत खराब है, जिसे ठीक करने के लिए सर्वे के बाद नई जलापूर्ति योजना के साथ जोड़कर उससे दोबारा शुद्ध पानी लोगों तक पहुंचाया जाएगा। मालूम हो कि इस योजना के तहत जहां जलापूर्ति योजना में लीकेज होगा उसे दुरुस्त किया जाएगा, पुरानी योजनाओं को नई योजनाओं से जोड़ा जाएगा, खराब पाइपलाइन को बदला जाएगा और जहां जरूरत नहीं होगी वहां से हटाकर योजना को दूसरे जगहों पर ले जाया जाएगा। शहरी क्षेत्रों में आम लोगों के लिए पीने का पानी हर जगह उपलब्ध होगा। गर्मी के मौसम में पानी की दिक्कत न हो और गरीब मजदूर सहित सभी लोगों को शुद्ध पानी उपलब्ध करवाया जाए और सड़क के किनारे भी जगह जगह पानी की व्यवस्था की जाएगी। पिता के निधन पर पंकज त्रिपाठी ने कहा ये बिहार के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता पंकज त्रिपाठी के पिता पंडित बनारस तिवारी का बीते रविवार को अंठानवे साल की उम्र में निधन हो गया था, जिसके बाद अपने पिता के निधन की खबर सुनते ही पंकज त्रिपाठी मुंबई से तुरंत अपने गांव पहुंचे, जहां उनके बड़े भाई विजेंद्र नाथ तिवारी के द्वारा गांव में छारी नदी के किनारे पिता को मुखाग्नि दी गई। पिता की अचानक मृत्यु से पंकज त्रिपाठी काफी उदास है। वहीं उन्होंने अपने पिता के निधन को लेकर कहा कि मृत्यु तो अटल सत्य है, हम सबको इस फानी दुनिया से जाना ही है, लेकिन अपनों के जाने से तकलीफ होती है। मेरे पिता मेरे आदर्श थे, आज मैं अपने आप को अधूरा महसूस कर रहा हूँ। हालांकि अब उनके दर्शन तो केवल तस्वीरों में ही हो सकेंगे, लेकिन मेरे पिता मेरे लिए स्वर्ग से ही आशीर्वाद देते रहेंगे और मेरी माता जी का आशीर्वाद तो मेरे सिर पर भगवान की कृपा से पहले से ही है। वो पहले की तरह ही अपने गांव, घर, अपनी गवई मिट्टी, अपने बचपन के साथियों से मिलने आते रहेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि उनकी जननी के भाग्यशाली चरण अभी धरा पर है। उनके दर्शन और आशीर्वाद लेने हर फिल्म के फ्लोर पर आने के साथ आते रहेंगे। मशरूम की खेती में आगे निकला बिहार का यह जिला। पूरे देश में मशरूम की खेती में बिहार ने अव्वल स्थान प्राप्त किया है, जिसमें सबसे बड़ा योगदान बिहार के भागलपुर जिला के द्वारा दिया गया है। दरअसल पूरे बिहार में भागलपुर में मशरूम उत्पादन लगातार बढ़ रहा है और साथ ही यहाँ के लोगों की संख्या भी काफी अधिक है जो मशरूम उत्पादन का प्रशिक्षण ले रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें भागलपुर के अलावा बिहार के किसी अन्य जिले की जो मशरूम उत्पादन में आगे बढ़ रहा है, उसमें बिहार की राजधानी patna समेत बांका, nalanda और गया जिला भी शामिल है। बता दें कि भागलपुर में button mushroom, oyster mushroom, brown mushroom और मिल्की मशरूम आदि समेत कई तरह के मशरूम का उत्पादन किया जाता है, जिसकी मात्रा पीक सीजन में हर महीने लगभग 50 क्विंटल होती है। मालूम हो कि भागलपुर में उत्पादन किए गए मशरूम को कुछ वेंडर के द्वारा कोलकाता, सिलीगुड़ी आदि जगहों पर भी ले जाया जाता है। आत्मा के उप परियोजना निदेशक प्रभात कुमार सिंह के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार आत्मा और कृषि विज्ञान केंद्र के जरिए भागलपुर जिले के अब तक पंद्रह सौ से अधिक किसानों के द्वारा मशरूम उत्पादन के लिए प्रशिक्षण प्राप्त किया गया है।
राज्य में साइबर अपराध संबंधित शिकायतों का हो रहा है त्वरित निष्पादन। अपर पुलिस महानिदेशक नैयर हसनैन खान के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जानकारी देते हुए बताया गया कि राज्य में चौवालीस साइबर थाने, एक नौ तीन शून्य टोल फ्री नंबर एवं एनसीसीआरपी पोर्टल के जरिए साइबर अपराध संबंधित शिकायतों का त्वरित निष्पादन किया जा रहा है। बता दें कि इनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार ये चौवालीस साइबर थाने की शुरुआत नौ जून से हुई थी, जो कि राज्य के सभी जिलों में है। मालूम हो कि एनसीसीआरपी पोर्टल पर अभी तक मिली साइबर अपराध से जुड़े मामलों की शिकायतों की संख्या करीब उन्नीस हजार एक सौ अठहत्तर है। वहीं इन शिकायतों के आधार पर पूरे राज्य में कुल एक हजार अठारह केसेस रजिस्टर्ड हैं। बता दें कि इनमें सबसे ज्यादा मामले बैंकिंग फ्रॉड और फाइनेंशियल नेचर के घटनाओं से जुड़ी होती है और इनके निदान में मार्च से लेकर इकतीस जुलाई तक ग्यारह करोड़ छिहत्तर लाख बाईस हजार तीन सौ बयालीस रुपए को विभिन्न बैंकों में रोका गया है ताकि उन पैसों को विक्टिम के पास लौटाया जा सके। मवेशी तस्करों की गोली से शहीद हुए दरोगा को मिलेगा गैलेंट्री अवार्ड। बिहार पुलिस मुख्यालय के द्वारा samastipur में मवेशी तस्करों को पकड़ने की कोशिश में दरोगा नंद किशोर यादव, जिनकी गोली लगने से मौत हो गई थी, उन्हें लेकर एक बड़ा निर्णय लिया गया है। दरअसल इस शहीद दरोगा को गैलेंट्री अवार्ड दिए जाने के लिए केंद्र के पास अनुशंसित किया गया है। इस बारे में एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा बोला गया कि बलिदानी दरोगा ने अपनी जान के बिना परवाह किए अपराधियों से लोहा लिया। इसी को देखते हुए स्थानीय आईजी और एसपी के स्तर से उनको गैलेंट्री अवार्ड के लिए अनुशंसित करने की कार्यवाही की जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दरोगा नंद किशोर यादव की जिस तरह से गोली मारी गई थी, जिससे उनकी जान गई है, उससे उनके परिवार वाले अभी भी सदमे में हैं। बीएड आईटीआई छात्रों को लोन लेने के लिए करना होगा इंतजार। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जो बीएड और आईटीआई कर रहे हैं या इसके लिए आपको बिहार सरकार के द्वारा चलाई जा रही स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ लेना है तो इसके लिए आपको थोड़ा इंतजार करना होगा। दरअसल इस बारे में विभागीय अधिकारी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बीएड और आईटीआई के संस्थानों की सूची संबंधित पोर्टल पर अपलोड किया जाना बाकी है और फिलहाल इसकी कार्रवाई चल रही है। उन्होंने बताया कि पहले यह तय किया जाएगा कि किस किस संस्थान में पढ़ने वाले विद्यार्थियों को इस योजना का लाभ दिया जाएगा, उसके बाद ही विद्यार्थियों से ऑनलाइन आवेदन प्राप्त किए जाएंगे। इस संबंध में संस्थानों से आवेदन मांगे गए हैं और साथ ही निजी संस्थानों को लेकर कुछ मानक भी तय किए गए हैं, जिसके आधार पर इस योजना से निजी कॉलेजों को जोड़ा जाएगा। इग्नू जुलाई 2023 में री एडमिशन के लिए तारीख बढ़ी। अगर आप भी इग्नू जुलाई 2023 में एडमिशन लेने की सोच रहे हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है। बता दें कि इग्नू जुलाई 2023 में री एडमिशन के लिए नए प्रवेश और पुनः पंजीकरण के लिए अंतिम तारीख को बढ़ाकर 31 अगस्त 2023 तक कर दिया गया है। यानी कि अब इच्छुक छात्र 31 अगस्त 2023 तक इग्नू की आधिकारिक वेबसाइट IGNOU admission dot Samarth dot edu dot in और IGNOU I O P dot Samarth dot edu dot in पर जाकर अपना पंजीकरण कर आवेदन कर सकते हैं। मालूम हो कि पिछली अंतिम तारीख 21 अगस्त तक निर्धारित की गई थी। बता दें कि तिथि विस्तार करने की जानकारी विश्वविद्यालय द्वारा माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स, जिसे पहले ट्विटर के नाम से जाना जाता था, उस पर अपने आधिकारिक हैंडल के माध्यम से साझा की गई है।
Bihar के कई जिलों में बारिश के आसार। Bihar में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में प्रदेश के कई जिलों में बारिश हुई है। बारिश होने के कारण तापमान में गिरावट देखी गई है। इस बारिश के बाद से लोगों को तेज गर्मी और उमस से थोड़ी राहत मिली है। मौसम विभाग की माने तो प्रदेश के कई जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार तेईस अगस्त को लेकर जारी अपडेट में कहा गया है कि आज राज्य के अधिकांश जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघ गर्जन होने की संभावना है। वहीं पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, siwan, sitamarhi, madhubani, saharsa और भागलपुर जिलों के एक या दो स्थानों में भारी बारिश की संभावना है, जबकि saran, patna, vaishali, muzaffarpur, दरभंगा, samastipur, saharsa, madhepura और katihar जिलों के एक या दो स्थानों में अति भारी बारिश होने की संभावना है, जबकि kishanganj, purnea, supaul और अररिया जिलों में एक या दो स्थानों पर अति भारी बारिश होने की संभावना जताई गई है। इन इलाकों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। चौबीस अगस्त को लेकर जारी अलर्ट में बताया गया है कि उत्तर और उत्तर पूर्व के जिलों में भारी बारिश होने की संभावना है और साथ ही इन जिलों को लेकर येलो अलर्ट और ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है। डेढ़ माह में दूर होगी अंकेक्षण की गड़बड़ियां। पंचायती राज विभाग के द्वारा ग्राम पंचायत, प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी तथा जिला पंचायती राज पदाधिकारी को राज्य की सभी आठ हजार छप्पन ग्राम पंचायतों को पारदर्शिता बनाने के लिए और ऑनलाइन पोर्टल पर अपलोड किए गए लेखाओं की ऑडिट रिपोर्ट पर उठाई गई तमाम आपत्तियों का शत प्रतिशत निराकरण करने के लिए डेढ़ महीने की समय सीमा दी गई है। बता दें कि इसको लेकर विभाग के द्वारा निर्देश जारी कर दिया गया है। मालूम हो कि निर्देश के अनुसार यह सभी काम किसी भी हाल में तीस सितंबर तक पूरे करने होंगे। वहीं पंचायतों द्वारा तैयार अनुपालन प्रतिवेदन की समीक्षा प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी के द्वारा की जाएगी। बता दें कि पंचायती राज पदाधिकारी अपनी अनुशंसा के साथ इकतीस अक्टूबर तक ग्राम सभा आयोजित कर ऑडिट रिपोर्ट को पारित कराकर उसे जिला पंचायती राज पदाधिकारी को भेजने का काम करेंगे। वहीं अगर रिपोर्ट से डीपीओ असंतुष्ट होते हैं तो उस रिपोर्ट का कारण बताते हुए ग्राम पंचायत को वापस किया जाएगा। वहीं अगर डीपीओ उस रिपोर्ट से संतुष्ट होते हैं तो वे स्थानीय निधि अंकेक्षण निदेशालय Bihar भारत सरकार के एटीआर मॉड्यूल तथा पंचायती राज विभाग के ऑडिट कंप्लायंस में पंद्रह नवंबर तक अपलोड करेंगे। कर्मचारियों के सैलरी को लेकर शिक्षा विभाग का नया फरमान। इन दिनों Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए कई फरमान जारी किए जा रहे हैं, जिनमें से कई के खिलाफ विरोध भी किया जा रहा। वहीं अब एक बार फिर से शिक्षा विभाग के द्वारा एक नया फरमान जारी कर दिया गया है, जिसके तहत विभाग के निदेशक सुबोध कुमार चौधरी के द्वारा आदेश जारी कर कहा गया है कि सभी प्रशाखा पदाधिकारियों, सहायकों और संचिका उपस्थापन से संलग्न सभी लिपिकों के वेतन को अगले आदेश तक के लिए उक्त कार्रवाई करते हुए रोक लिया जाए, क्योंकि प्रशाखा पदाधिकारियों और सहायकों द्वारा संचिकाओं के नष्ट करने के निर्देश का अनुपालन नहीं किया गया है, जो कि शिक्षा विभाग के द्वारा दिए गए निर्देश की अवहेलना है।
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आवासीय विद्यालय के लिए कैबिनेट में लिया गया यह फैसला। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मुख्य सचिवालय स्थित कैबिनेट हॉल में कैबिनेट की बैठक आयोजित की गई, जिसमें कुल 25 एजेंडों पर मुहर लगाई गई है। इसमें से बिहार सरकार के द्वारा राज्य स्कीम मद से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आवासीय विद्यालय के निर्माण को लेकर बिहार की राजधानी patna के प्रखंड सह अंचल मसौरी, patna सदर, फुलवारी शरीफ, nawada के प्रखंड सह अंचल अकबरपुर, supaul के प्रखंड सह अंचल छातापुर, samastipur के प्रखंड सह अंचल विभूतिपुर, गया के प्रखंड सह अंचल टिकारी, डोभी और बेलागंज और दरभंगा के प्रखंड सह अंचल बहादुरपुर में 720 720 आसन विद्यालयों भवनों के लिए प्रत्येक जिला के लिए छियालीस करोड़ सात लाख संतानवे हजार रुपए की स्वीकृति दी गई है। इसके साथ ही बगहा में जहां नया चीनी मिल लगेगा, वहीं saharsa में नए मेडिकल कॉलेज खोलने की स्वीकृति दी गई है। saharsa में नए राजकीय मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल के निर्माण की स्वीकृति दी गई है। इसके साथ ही कई अन्य फैसलों पर भी मंजूरी दी गई। राबड़ी देवी ने बताई महज पांचवी तक पढ़ाई करने की वजह। बीते दिन बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की पत्नी राबड़ी देवी के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए अपने पांचवीं तक की पढ़ाई करने की वजह बताई गई। दरअसल बीते दिन राबड़ी देवी लालू यादव के साथ अपने पुराने स्कूल पहुंची, जहां उन्होंने बचपन में पढ़ाई लिखाई की थी। यहां उन्होंने छात्राओं से बातचीत की और भावुक होकर कहा कि जब हमारा बचपन था तब गाँव में स्कूल पांचवी कक्षा तक ही थी। उन्होंने कहा कि बेटियों को आगे स्कूल में पढ़ने के लिए नहीं भेजते थे। मेरी पढ़ाई पांचवी तक हुई, आगे की कक्षा के लिए गाँव में स्कूल नहीं थे। उन्होंने कहा कि जब मैं बिहार की सीएम बनी तो सिलार कला में राबड़ी देवी बालिका प्लस टू स्कूल का निर्माण करवाया। आज बेटियों को प्लस टू स्कूल में पढ़ते देख खुशी होती है। जीतन राम मांझी ने सीएम नीतीश पर बोला हमला। एक बार फिर से बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा बीते दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार का इकबाल समाप्त हो गया है। वे पलटी मारकर अपनी कुर्सी बचाने में सत्रह साल सफल रहे। आज जब वह प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं, इसलिए सभी विरोधियों को एक करने की कोशिश कर रहे हैं। इनको जब बेंगलुरु में संयोजक नहीं बनाया गया तो उन्हें झटका लगा और वे उल्टे पांव लौट कर आ गए। अब वह इकतीस अगस्त को मुंबई में बैठक करने जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि बिहार की जनता को तभी चैन मिलेगा जब बिना समय गवाए बिना केंद्र बिहार में राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाए। उन्होंने उन्होंने कहा कि बिहार में अब कानून नाम की कोई चीज नहीं है। पत्रकारों को जब गोली मार दी जा रही है, दरोगा को यहाँ गोली मार दी जा रही है, जब कानून व्यवस्था है ही नहीं तो सांप्रदायिक दंगा तो होगा ही। थर्ड टी ट्वेंटी I में इंडिया की टीम में होंगे बड़े बदलाव। आज भारत और आयरलैंड के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का तीसरा और आखिरी मुकाबला खेला जाना है। बता दें कि पिछले दो मुकाबलों में भारत ने जीत हासिल कर सीरीज को अपने नाम कर लिया है। ऐसे में आज के इस मैच में टीम अपने युवा खिलाड़ियों पर दांव खेल सकती है। बता दें कि आज के इस मैच में संजू सैमसन को आराम मिल सकता है और उनकी जगह पर जितेश शर्मा इंटरनेशनल क्रिकेट में अपना डेब्यू कर सकते हैं। इसके अलावा प्रसिद्ध कृष्णा को भी आराम दिया जा सकता है और गेंदबाजी में युवा तेज गेंदबाज मुकेश कुमार और आवेश खान को भी टीम मैनेजमेंट आजमा सकती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज का यह मैच शाम साढ़े सात बजे से आयरलैंड के डबलिन शहर के द विलेज क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। मालूम हो कि अब तक इंडिया और आयरलैंड के बीच टी ट्वेंटी श्रृंखला में अब तक कुल सात मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से सभी सात मैच इंडियन जीत चुके हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। वल्लभ भाई पटेल उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के उप प्रधानमंत्री बने। झारखंड के मुख्यमंत्री मधु कोड़ा ने 2008 में अपने पद से इस्तीफा दिया। उत्तर प्रदेश सरकार ने 2008 में प्रदेश महिला आयोग में 16 सदस्यों को नामित किया। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी और आंध्र राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री टी प्रकाशम का जन्म अठारह सौ बहत्तर को हुआ था। स्वतंत्रता सेनानी एवं चंपारण सत्याग्रह के प्रमुख लोगों में से एक राजकुमार शुक्ल का जन्म अठारह सौ पचहत्तर में हुआ। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित मराठी कवि गोविंद विनायक करंदीकर का जन्म उन्नीस सौ अठारह में हुआ। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व लोकसभा अध्यक्ष बलराम जाखड़ का जन्म उन्नीस सौ तेईस को हुआ था। प्रसिद्ध हिंदी फिल्म अभिनेत्री सायरा बानो का जन्म उन्नीस सौ चौवालीस को हुआ था। नौवीं लोकसभा के सदस्य सुखदेव नंदाजी काले का जन्म उन्नीस सौ पचपन को हुआ था। प्रसिद्ध शास्त्रीय संगीत गायक विनायक राव पटवर्धन का निधन उन्नीस सौ पचहत्तर को हुआ था। भारत की प्रसिद्ध महिला तैराक आरती शाह का निधन उन्नीस सौ चौरानवे को हुआ था। वेलकम, आज हम बात करेंगे फ्री मोबाइल रिचार्ज योजना के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे फ्री मोबाइल रिचार्ज योजना के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि एक व्हाट्सएप मैसेज में दावा किया जा रहा है कि केंद्र सरकार द्वारा फ्री मोबाइल रिचार्ज योजना के तहत सभी भारतीय यूजर्स को अट्ठाईस दिन का रिचार्ज फ्री में दिया जा रहा है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है, केंद्र सरकार द्वारा ऐसी कोई योजना नहीं चलाई जा रही। ईमेल्स को अपनी मनपसंद भाषा में ऐसे करें ट्रांसलेट। अभी तक ईमेल्स को ट्रांसलेट करने की सुविधा सिर्फ वेब में मिलती थी, लेकिन अब मोबाइल ऐप में भी आप ईमेल्स को अपनी मनपसंद भाषा में ट्रांसलेट कर पाएंगे। कंपनी ने एक नया फीचर ऐप में जोड़ा है, जिसकी मदद से आप सौ से ज्यादा भाषा में मेल्स को ट्रांसलेट कर पाएंगे। नया फीचर एंड्रॉइड और आईओएस दोनों के लिए जारी किया गया है, जो आपको धीरे धीरे मिलने लगेगा। कंपनी ने एक ब्लॉग पोस्ट में लिखा कि वर्षों से हमारे यूजर्स वेब पर जीमेल में सौ से अधिक भाषाओं में आसानी से ईमेल को ट्रांसलेट करने में सक्षम है। अगर आप भी ऐसा करना चाहते हैं तो सबसे पहले जीमेल ऐप में वो ईमेल खोलें जिसको आप ट्रांसलेट करना चाहते हैं। इसके बाद ईमेल के ऊपरी दाएं कोने में तीन बिंदुओं पर टैप करें और ट्रांसलेट पर क्लिक करें। अब वो भाषा चुनें जिसमें आप मेल को ट्रांसलेट करना चाहते हैं। ऐसा करते ही मेल दूसरी भाषा में ट्रांसलेट हो जाएगी। यदि आप ट्रांसलेट ऑप्शन को खारिज कर देते हैं तो ये आपको तब फिर से दिखाई देगा जब ऐप को पता चलेगा कि ईमेल की सामग्री आपकी निर्धारित भाषा से अलग है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला ड्रोन परीक्षण केंद्र खुलेगा? Option A Andhra Pradesh, option B Tamil Nadu, option C Hyderabad, option D Karnataka.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी तमिलनाडु। अगला सवाल, हाल ही में भारत ने किस देश को समुद्री निगरानी के लिए विमान डोर्नियर 228 सौंपा है? ऑप्शन ए दक्षिण Africa, option B Japan, option C Sri Lanka, option D Bangladesh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी श्रीलंका। अगला सवाल, हाल ही में शिक्षा मंत्रालय ने कौन सा अभियान को शुरू किया है? Option A PM Usha, option B नौ सर्व शिक्षा अभियान, ऑप्शन सी उन्नत भारत अभियान, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पीएम उषा। अगला सवाल, Bihar का नाम इनमें से किस ऐतिहासिक पुस्तक में है? Option A Navakat e Nasiri, option B Navakat e Nasiri और Kirtikala, option C Kirtikala, option D Arthashastra. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी नावकत ए नासरी और कीर्तिकला। अगला सवाल, किस वैदिक ग्रंथ में सर्वप्रथम मगध नाम उल्लिखित है? Option A Rigveda, option B Yajurveda, option C Samaveda, option D Atharvaveda. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अथर्ववेद। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, अनुगुरु कुमार, रोशन कुमार, सदुल्ला पलवी, मोहम्मद फहीम, नीति कुमार, प्रयाग सिंह, दिलीप प्रसाद, धनुप्रिया, अतिक खान, धनंजय कुमार, प्रियांशु राज, मोहम्मद सकीर हुसैन, एस दिनेश, वेद प्रकाश सिंह, सूरज कुमार शाह, मंटू कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार शिक्षा विभाग के द्वारा शिक्षा की गुणवत्ता को सुधारने के लिए जो कदम उठाए जा रहे हैं वह कितना सही है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।